नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। जनरल बिपिन रावत आज जब अपने अंतिम सफर पर निकलेंगे तो वो मौका सिर्फ उन्हें अंतिम सलामी देने का नहीं होगा, बल्कि वो पल होगा जब हम उन तस्वीरों को अपनी स्मृतियों में समेट लेंगे हमेशा हमेशा के लिए और आने वाली पीढ़ी को गर्व के साथ बताएंगे कि हमने देश के पहले CDS को देखा है, हमने जनरल बिपिन रावत को देखा है। कुन्नूर हेलीकॉप्टर हादसे के शिकार देश के शूरवीर योद्धाओं को आज पूरा देश नम आंखों से श्रद्धांजलि दे रहा है। देश के पहले CDS जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी मधुलिका को आज अंतिम विदाई दी जानी है। सुबह 11 बजे जनरल रावत और उनकी पत्नी का पार्थिव शरीर उनके दिल्ली के आवास पर अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। इससे पहले कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई लोगों ने उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किए थे। दिल्ली के पालम एयरपोर्ट पर प्रधानमंत्री मोदी ने CDS जनरल बिपिन रावत समेत सभी 13 शहीदों को श्रद्धांजलि दी और परिजनों से भी मुलाकात की है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, NSA Ajit Doval और तीनों सेना प्रमुखों ने भी शहीदों को श्रद्धांजलि दी। रक्षा मंत्री भी शहीदों के परिवारों से मिले। CDS जनरल बिपिन रावत, पत्नी मधुलिका रावत, ब्रिगेडियर LS leader और विवेक कुमार के पार्थिव शरीर की पहचान हुई। 9 शहीदों की पहचान होना बाकी है। तमिलनाडु के वेलिंगटन आर्मी अस्पताल में सेना और सीएम स्टालिन ने जनरल रावत समेत सभी 13 लोगों को श्रद्धा सुमन अर्पित किए हैं। जनरल बिपिन रावत का पार्थिव शरीर दिल्ली के 3 कामराज मार्ग पर उनके आवास पर लाने के बाद आज लोग उन्हें अंतिम दर्शन कर सकेंगे। जनरल बिपिन रावत के साथ साथ उनकी पत्नी मधुलिका रावत के पार्थिव शरीर को भी अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। सुबह 11 बजे पार्थिव शरीर को अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। सुबह 11 बजे से दोपहर 12:30 बजे तक गणमान्य लोग उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। दोपहर 12:30 बजे से 2 बजे तक सैन्य अफसर उन्हें अंतिम विदाई देंगे। दोपहर 2 बजे के बाद उनकी अंतिम यात्रा शुरू होगी। जनरल रावत की अंतिम यात्रा पूरे सैन्य सम्मान के साथ निकाली जाएगी। इसके लिए जो इंतजामात किए जा रहे हैं वो भी अभूतपूर्व देखने के लिए मिल रहे हैं। जाबाज योद्धाओं को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रद्धा सुमन अर्पित किए। दिल्ली में अंतिम दर्शन के लिए उनका पार्थिव शरीर आज रखा जाएगा उनके आवास पर। गणमान्य लोग पहुंचेंगे, श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। इसके बाद फिर वो अंतिम सफर पर निकल जाएंगे। इसके बाद जानकारी मिल रही है कि उनके पैतृक गांव पौड़ी में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। तो अंतिम संस्कार से पहले अंतिम दर्शन के लिए उनका पार्थिव शरीर आज दिल्ली में उनके आवास पर रखा जाएगा। देश गमगीन है, देश नम आंखों से उन्हें अंतिम विदाई दे रहा है, लेकिन ये कहा जा सकता है कि वाकई ऐसे शूरवीरों को, ऐसे वीर सपूतों को हमेशा याद रखा जाएगा, इतिहास में भी याद रखा जाएगा। हम ये कह सकेंगे कि हमने पहले CDS को देखा है, हमने ये देखा है कि किस तरह से पहले CDS ने एक सैन्य शक्ति जो है वो देश को दी थी और देश के लिए वो मर मिटे, देश के लिए हमेशा काम करते आए, चाहे वो करगिल युद्ध हो, चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक हो। तो दिल्ली में अंतिम दर्शन के लिए उनका पार्थिव शरीर आज रखा जाएगा। उनकी पत्नी मधुलिका का भी पार्थिव शरीर वहां पर रखा जाएगा। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे, परिजनों से मुलाकात की, ढांढस बंधाया है।